नमस्कार दोस्तों, मैं रेणुका बुरा आप सबका Haryana Adda247 चैनल पर हार्दिक स्वागत करती हूं। आशा करती हूं आप सब एकदम मस्त और स्वस्थ होकर के अपनी पढ़ाई में जुटे हुए होंगे। एक बार जल्दी से क्लास को शेयर कर दीजिए भाई, फिर हम आज की क्लास की शुरुआत करने वाले हैं। जल्दी से क्या करना है, क्लास को शेयर कर देना है, फिर हम आज की क्लास को शुरू करने वाले हैं। क्या करेंगे भाई, क्या करने वाले हैं हम हम पढ़ने वाले हैं वाक्यांश के लिए एक शब्द, जिसके आधे क्वेश्चन हमने कल वाली क्लास में कर लिए थे। हम ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन करने की आज कोशिश करेंगे, तो जल्दी से एक बार क्या करना है, क्लास को शेयर कर दो और लाइक करते रहना बीच बीच में। और भाई जो भी बच्चे जुड़ चुके हैं उनको सभी को नमस्ते, सभी को राम राम। एक बार जल्दी से चलिएगा, मुझे जवाब देंगे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन का। पीछे पीछे चलने वाला क्या कहलाता है? पीछे पीछे चलने वाले वाक्यांश के लिए एक शब्द बताइएगा, क्या होने वाला है? अनुचर होता है, अनुगामी होता है, कोई नहीं या अनुवृत्ति। क्या होता है आपका पीछे पीछे चलने वाला, बताइएगा भाई। जो पीछे पीछे चलता हो उसको क्या कहा जाता है? अनुचर, अनुगामी, अनुवृत्ति या कोई नहीं? बताइएगा भाई। ए बी सी डी, क्या आपका जवाब यहाँ पर रहने वाला है? क्या आप यहाँ पर जवाब देने वाले हैं? बताइएगा। ए बी सी डी क्या होने वाला है? जो पीछे पीछे चलता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहा जाता है अनुगामी। ठीक है, क्या कहा जाता है? अनुगामी उसे कहा जाता है। चलिएगा भाई अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, जिसे जीता ना जा सके, जिसे जीता ना जा सके वो क्या कहलाता है? अज्ञेय, दुर्जेय, अपराजेय या अजेय, क्या कह, कहोगे उसे आप? बताइएगा भाई एक बार। सभी बच्चे, जितने बच्चे क्लास में जुड़ चुके हैं, एक बार सभी को राम राम, सभी को नमस्कार भाई। सभी बहुत प्यारे प्यारे बच्चे हैं और क्लास में टाइम से आ जाते हैं। करना क्या है, क्लास को लाइक कर दीजिए, है ना। मैंने आज दिन में आपको बोला था कि हम क्या करेंगे, क्वेश्चन ज़्यादा करने की कोशिश करेंगे, तो किसी बच्चे का अभी हम ये नाम नहीं देखेंगे, कमेंट नहीं देख पाएंगे। क्या करना है, बस आप जवाब देते चलिएगा और मुझे यहाँ पर आप क्वेश्चन आगे बढ़ने की अनुमति दे दीजिएगा। ठीक है, जिसे जीता ना जा सके क्या कहलाता है? अज्ञेय, दुर्जेय, अजय या अपराजेय, क्या कहलाता आपका? अजेय कहा जाएगा, जिसे जीता ना जा सके। बहुत बढ़िया भाई, चलिएगा। कान के नीचे लटकने वाला कोमल भाग बताइएगा भाई, कान के नीचे लटकने वाला कोमल भाग क्या कहलाता है? कर्णपाली, कर्ण, कर्णाभरण या कर्णफूल, क्या कहलाएगा भाई? हम्म, क्या कहलाता है कान के नीचे लटकने वाला कोमल भाग? कर्णपाली, कर्ण, कर्णाभरण या कर्णफूल, जल्दी से मुझे बताएंगे भाई एक बार, सभी बच्चे जवाब देंगे ए बी सी डी। क्या आपका जवाब यहाँ पर होने वाला है? जल्दी से बताइएगा भाई, जल्दी से, जल्दी जल्दी जल्दी। ए बी सी या डी, क्या आपका जवाब यहाँ पर रहने वाला है? बताइएगा मुझे। कर्णपाली, कर्ण, कर्णाभरण या कर्णफूल। चलो भाई सभी बच्चे यहाँ पर मिक्स जवाब दे रहे हैं, बताइएगा मुझे क्या होगा। कान के नीचे लटकने वाला भाग आपका क्या कहलाता है? कर्णपाली कहलाता है। चलो भाई, जो बहुत बोलता हो, है ना, जो बहुत बोलता हो उसे क्या कहा जाएगा? वाचाल है, परकर है, प्रखर है, प्रवक्ता है या कोई नहीं। क्या आप उसे कहेंगे जो बहुत बोलता हो? क्या कहा जाता है? जो व्यक्ति बहुत बोलता हो उसे क्या कहेंगे आप? वाचाल कहते हैं, प्रखर कहते हैं, प्रवक्ता कहते हैं या इनमें से कोई नहीं? बताइएगा भाई एक बार सभी बच्चे जवाब देंगे। क्वेश्चन नंबर चार, जल्दी जल्दी आगे बढ़ना है, है ना, सबका साथ सबका विकास। जो बच्चे यहाँ पर सिर्फ पढ़ने आते हैं उनका भी ध्यान रखना है भाई। चलिएगा, जो बहुत बोलता हो क्या कहलाता है आपका? वाचाल कहलाता है। बहुत बढ़िया भाई, बहुत ही अच्छा जवाब दिया है। जो बहुत बोलता हो उसके लिए एक शब्द यहाँ पर क्या होने वाला है? वाचाल आपका होने वाला है। बहुत अच्छे। जो बहुत सी भाषाओं को जानने वाला हो, बताइएगा भाई, जो बहुत सी भाषाओं को जानने वाला हो उसे क्या कहा जाता है? दुभाषिया, बहुभाषिया, बहुभाषाविद या बहुभाषा भाषी, क्या आप उसे कहते हैं? बताना भाई एक बार। जो बहुत सी भाषाओं को जानता हो, जानने वाला, ठीक है, जानने वाला क्या कहलाता है? दुभाषिया, बहुभाषिया, बहुभाषाविद या बहुभाषा भाषी, क्या आपका कहा जाएगा? जल्दी से भाई सभी बच्चे जल्दी से जवाब देंगे मुझे यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर पांच का क्या आपका जवाब होने वाला है? बहुत अच्छे। क्या कहा जाता है? बहुभाषीविद। क्या कहा जाता है? बहुभाषाविद उसको कहा जाता है जो बहुत सी भाषाओं को जानने वाला हो, ठीक है, आपकी बहुत सी भाषाओं को जानता है, हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू सभी भाषा वो जानता है, तो क्या कहलाएगा वो? बहुभाषाविद कहलाएगा। जो पृथ्वी से संबंध है, बताइएगा भाई, जिसका पृथ्वी से संबंध है उसे क्या कहा जाता है? पृथ्वी पर संबंध, बताइएगा, जो पृथ्वी से संबंधित है। प्रथा है, पार्थिव है, लौकिक है, भूगोलीय है, क्या कहलाएगा? ए बी सी डी, बताइएगा भाई, जो पृथ्वी से संबंध है बताइएगा क्या होगा, उसे क्या कहा जाता है? ए बी सी डी, प्रथा, पार्थिव, लौकिक, भूगोलीय। जल्दी से मुझे जवाब देंगे भाई। एक बार क्लास को ना शेयर कर दो जल्दी से, क्या करना है, क्लास को शेयर कर देना है भाई, ठीक है, और अपनी हाजिरी लगा दीजिएगा क्लास में आते ही, आने से पहले ही हाजिरी लगाओ, फिर क्लास में एंट्री करो, ठीक है। क्या कहा जाता है, दो, जो पृथ्वी से संबंध है उसको क्या कहा जाएगा? पार्थिव उसको कहा जाएगा। ये भाई आप लोगों के लिए ग्रुप डी और ग्रुप सी और डी के लिए यहाँ पर आपकी तैयारी करवाई जाती है, ठीक है। बैच है आप लोगों के लिए जो आपको नौ सौ निन्यानवे में मिल रहा है। नौ सौ निन्यानवे में लेने के लिए आपको क्या करना है, Adda247 की ऐप डाउनलोड करनी है। Adda247 की ऐप डाउनलोड करनी है। ऐप कहाँ से डाउनलोड करनी है, क्लास के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक से आपको ऐप डाउनलोड कर लेनी है। और जब वो आप वो ऐप डाउनलोड करेंगे ठीक है, तो उसका एक सिंगल पैसा आपसे नहीं लेने वाला कोई भी। वहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, टेस्ट सीरीज मिलेंगी वहाँ पर, ठीक है, और भी आपको करंट अफेयर्स की जानकारी मिलेगी, नोट्स वगैरह मिल जाते हैं, ठीक है, देख लीजिएगा अपना आप वहाँ पर। तो वो फ्री है भाई, बिल्कुल फ्री है। क्या करना है आपको, वो डाउनलोड कर लेनी है, ठीक है। और ये वाला बैच आप डाउनलोड करेंगे Adda247 की ऐप, अगर बैच आप लेना चाहते हैं तो क्या करना है, वाई सेवन डबल फाइव ये वाला कोड लगाना है और ये आपको आठ सौ अस्सी रुपये में मिल जाएगा भाई। कितने रुपए में मिल जाएगा? आठ सौ अस्सी रुपये मिल जाएगा ये वाला कोड लगाने से, ठीक है। चलिएगा आगे बढ़ो भाई। तैरने की इच्छा रखने के लिए एक शब्द बताइएगा। तैरने की इच्छा रखने के लिए एक शब्द बताना है, क्या कहलाएगा? जलवत तरणेच्छा, तरणेच्छा कोई नहीं, या तित्रिसा, बताइएगा भाई क्या कहा जाता है तैरने की इच्छा रखने वाला? बताओ भाई बताओ क्या कहा जाएगा? ए बी सी डी। जो तैरने की इच्छा रखता हो उसे क्या कहा जाता है? बताइएगा भाई। ए बी सी डी क्या होगा आपका? हम्म, मछली तैरती है, है ना। तैरने की इच्छा रखने वाला बताइएगा भाई, कौन कौन तैरना पसंद करता है? जो तैरने की इच्छा रखता है उसे क्या कहा जाता है? तितीर्षा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तितीर्षा कहा जाता है, याद रखिएगा। जिस पेड़ के पत्ते झड़ गए हों, बताइएगा भाई, जिस पेड़ के पत्ते झड़ गए हों उसे क्या कहा जाता है? अपत, अपर्णा, परपर्ण या पतहीन, क्या आप कहते हैं उसे? देखा होगा ना, है ना, पतझड़ में जब आपके क्या होते हैं, पेड़ों के पत्ते झड़ जाते हैं और सिर्फ खाली टहनियां ही रह जाती हैं, तो उस पेड़ को क्या कहा जाता है? बताइएगा मुझे, क्या आप कहेंगे उसे? अपत कहेंगे, अपर्णा कहेंगे, परपर्ण कहेंगे या पतहीन कहेंगे? क्या आप उसे कहते हो ऐसे पेड़ को जिसके पत्ते झड़ चुके हैं? क्या कहेंगे आप बताइएगा एक बार मुझे। ए बी सी डी। पतहीन नहीं कहेंगे भाई, क्या कहेंगे उसे? अपत कहेंगे। जिसके पत्ते झड़ गए हों क्या कहा जाता है? अपत आपका कहा जाता है, याद रखिएगा। इन चीजों को आप याद रखो भाई। झगड़ने वाला मनुष्य बताइएगा, झगड़ने वाला कोई मनुष्य है तो उसके लिए एक शब्द बताना है कि क्या उसे कहते हो आप? विभीषण कहते हो, नारद कहते हो, शकुनी कहते हो या कोई नहीं? बताना भाई एक बार, क्या आप उसे कहते हैं? हम्म, झगड़ने वाला या झगड़ा करने वाला, ठीक है, बताइएगा मुझे क्या कहा जाता है? विभीषण कहते हो, नारद कहते हो या शकुनी कहते हो?
या इनमें से कोई नहीं? हम्म, नारायण नारायण। कौन थे ऐसे आपके? नारद मुनि थे, है ना, जो देवताओं में जाकर के क्या करते थे? नारायण नारायण, और एक दूसरे की बात यहाँ से वहां वो लगाते रहते थे, है ना, जिसको चुगली भी कहते हैं, उनका ये कार्य था भाई, है ना। बातें वो यहाँ की वहां जाकर के बता देते थे, तो उससे झगड़ा होता था भाई, ठीक है। तो नारद आप उसे कह सकते हैं जो झगड़ने वाला मनुष्य हो। चलिएगा भाई, उत्तराधिकार में प्राप्त समाप्ति, सॉरी संपत्ति, उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति को क्या कहा जाता है? रिक्त कहा जाता है, वसीयत कहा जाता है, धरोहर होगा या कोई नहीं? बताइएगा भाई क्या कहने वाले हैं। जो आपको उत्तराधिकार में संपत्ति मिलती है उसे आप क्या कहते हैं? एक शब्द उसके लिए बताना है, जल्दी से बताइएगा भाई, सभी बच्चे जवाब देंगे। <clears throat> उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति क्या कहलाती है? रिक्त होगा, वसीयत होगा, धरोहर होगा या कोई नहीं? भाई सभी बच्चों को राम राम नमस्ते, है ना, जो बच्चे यहाँ पर बोल रहे हैं। देखिएगा आज ना हम सिर्फ क्वेश्चन अच्छे से पढ़ने वाले हैं, ठीक है। कोई बच्चा ये नहीं कहेगा कि हमारी नमस्ते नहीं ली, हमारी राम राम नहीं ली। एक बार बस मुझे यहाँ पर जवाब दे देंगे सभी बच्चे। उत्तराधिकार में प्राप्त जो आपको संपत्ति होती है उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है रिक्त, ठीक है। क्या कहा जाता है? रिक्त कहा जाता है भाई, ना वसीयत होगी ना धरोहर होगी, ठीक है। याद रखनी है ये सारी चीजें आपको बताई गई हैं भाई। हाथी की पीठ पर रखने, रखे जाने वाला जो आसन होता है उसे क्या कहा जाता है? भक्त कहा जाता है, ओधा कहा जाता है, जीन कहा जाता है या काठी कहा जाता है? बताइएगा। हाथी की सवारी है ना, बड़ी ही प्यारी। हाथी पर कौन कौन बैठा है भाई? हाथी पर जब बैठते हो तो जो बैठने का स्थान, जो आसन आपका होता है उसे क्या कहा जाता है? बताइएगा मुझे। क्या कहेंगे आप? वक्त कहेंगे, ओधा कहेंगे, जीन कहेंगे या काठी कहेंगे? क्या कहोगे? हाथी की पीठ पर रखे जाने वाला आसन क्या कहलाता है? बहुत बढ़िया भाई, क्या कहलाता है वो? ओधा कहलाता है, है ना। जो हाथी की पीठ पर रखा जाता है, जहां पर बैठते हो आप, उसे क्या कहा जाता है? ओधा कहा जाता है। गिरा हुआ, इसके लिए एक शब्द बताइएगा भाई। गिरा हुआ, पतित, लुंठित, निर्लज या इनमें से कोई नहीं, क्या होगा? गिरा हुआ। पहले कर चुके हो आप ये वाला क्वेश्चन, है ना, लग रहा है हमें पहले आ चुका है ये क्वेश्चन आपके, तो बताइएगा इसका क्या आप जवाब देना चाहेंगे। पतित, लुंठित, निर्लज, इनमें से कोई नहीं, क्या होगा? गिरा हुआ, गिरा हुआ, गिरा हुआ, गिरा हुआ, गिरा हुआ, बताइएगा क्या होता है? पतित। बहुत बढ़िया भाई, क्या कहा जाता है उसे? पतित कहा जाता है। स्वयं सेवक के लिए प्रयुक्त होता है, बताइएगा भाई स्वयं सेवक के लिए क्या प्रयुक्त होता है? स्वयं की सेवा करने वाला, सबकी सेवा करने वाला या अपनी इच्छा से दूसरों की सेवा करने वाला या उपनिवेश, क्या कहा जाता है? स्वयं सेवक।
स्वयं सेवक क्या कहा जाता है? बताइएगा भाई एक बार मुझे, स्वयं सेवक के लिए प्रयुक्त शब्द बताइएगा क्या होने वाला है, ए, बी, सी या डी? क्या आपका जवाब होने वाला है, जल्दी से मुझे बताइएगा, है ना। वो आपकी पोल वाली सुविधा जल्दी से करवा दी जाएगी भाई, हमने बात की है, ठीक है, हो जाएगा आपको आगे आने वाले भविष्य में जो क्लास लगेंगी उनमें आपको पोल देखने को मिलेगा, ठीक है। हम तभी आपके नंबर काउंट करेंगे भाई, तब तक के लिए आप लड़ना नहीं, झगड़ना नहीं, ठीक है। बताइएगा मुझे यहाँ पर आपका जवाब क्या होने वाला है। सी, बहुत बढ़िया। अभी क्या होने वाला है, अपनी इच्छा से दूसरों की सेवा करने वाला स्वयं सेवक कहा जाता है, ठीक है। संध्या और रात्रि के बीच का समय बताइएगा भाई क्या कहा जाता है? संध्या और रात्रि के बीच के समय को क्या कहा जाता है? गोधूली, प्रदोष, सायंकाल या अपराह्न, क्या उसे कहा जाता है बताइएगा। संध्या और रात्रि के बीच का समय बताओ भाई, बताओ एक बार मुझे, सभी बच्चे जवाब देंगे जल्दी से। आसान है आप लोगों का क्वेश्चन, बहुत आसान है, जल्दी से जवाब देंगे भाई एक बार, सभी बच्चे जवाब देंगे। हम एक मिनट के लिए बैठे हैं बस। संध्या और रात्रि के बीच का समय क्या होने वाला है? गोधूली होने वाला है। बहुत बढ़िया भाई, है ना। क्या होता है आपका संध्या और रात्रि के बीच का समय? गोधूली होता है, गोधूली। जब शाम को आपके क्या होते हैं, जब ना तो रात होती है और दिन जब छिप जाता है, उस समय का जो समय होता है उसे क्या कहा जाता है? संध्या का जो समय होता है गोधूली कहा जाता है। उस टाइम पर आपके पशु, है ना, पशुओं को जब हम वापस लेकर के आते हैं तो वहां पर जो धूल उड़ती है ना, उसको कहा जाता है गोधूली, ठीक है। तो वो समय है आपका। किसी पर विजय पाने की इच्छा रखने वाला, बताइएगा भाई, किसी पर विजय पाने की इच्छा रखने वाला क्या कहा जाता है? जिगिसु, अजय, विजयी या विजेता, क्या कहा जाएगा? किसी पर विजय पाने की जो इच्छा रखता हो, जिगिसु, अजय, विजयी, विजेता, क्या कहलाता है? नंबर पंद्रह का जवाब देंगे भाई एक बार सभी बच्चे। क्या होता है आपका किसी पर विजय पाने की इच्छा रखने वाला क्या कहलाता है? जिगिसु कहलाता है। क्या कहलाएगा भाई? जिगिसु आपका कहलाता है। बहुत अच्छे भाई, ऐसे ही जवाब देते चलो और बस अपना आगे बढ़ते चलो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सोलह का बताइएगा, प्रतिपदा का अर्थ बताइएगा मुझे क्या होने वाला है। प्रतिपदा पूर्णिमा, एकादशी, पक्ष की पहली तिथि या इनमें से कोई नहीं, क्या होगा बताओ भाई। प्रतिपदा का अर्थ पूछा गया है, क्या होता है प्रतिपदा? हम्म, पूर्णिमा होती है, एकादशी होती है, पक्ष की पहली तिथि होती है या इनमें से कोई नहीं? जवाब दो भाई, जवाब दो।
बताइएगा भाई एक बार मुझे, क्या आप जवाब देना चाहेंगे यहाँ पर? सभी बच्चे भाई सिर्फ जवाब देंगे और कोई बात नहीं चलेगी। प्रतिपदा का अर्थ बताइएगा क्या होता है आपका? पक्ष की पहली तिथि को क्या कहते हैं? प्रतिपदा कहते हैं। पक्ष की पहली तिथि याद रखिएगा, ठीक है, याद रखिएगा। जो नभ में चलता हो, बताना भाई, जो नभ में चलता हो उसे क्या कहते हैं? खेचर कहते हैं, नभचाली कहते हैं, नभवेता कहते हैं या कोई नहीं? क्या कहा जाएगा भाई जो नभ में चलता हो? बोलो भाई, बोलो एक बार। सभी बच्चे अपना खाना वाना खा के बैठे होंगे, ठीक है, अच्छे से बस जवाब देते चलो। हम किसी का नाम आज नहीं ले रहे हैं भाई, ठीक है, हम जानबूझकर आज किसी का नाम नहीं ले रहे हैं, सिर्फ पढ़ने पर रहो। क्लास को शेयर कर दो और लाइक कर दो, क्लास को लाइक और शेयर कर दो भाई, ठीक है, क्लास को लाइक और शेयर कर दो अच्छे से, बच्चे बच्चों की संख्या बढ़ेगी, अच्छा लगेगा। आज ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपके किए जाएंगे, ठीक है, तो बातों में नहीं, सिर्फ काम पर ध्यान दो। जो नभ में चलता हो उसे क्या कहा जाता है? खेचर कहा जाएगा, जो नभ में चलता हो, ठीक है, नभ चाली नभवेता नहीं होगा, क्या कहा जाएगा? खेचर उसे कहा जाएगा। ये भाई आप लोगों का एचसीएस का है, H C S C H C S का अगर कोई बच्चा तैयारी करना चाह रहा है एचसीएस की, तो ये महापैक ले सकता है, ठीक है। यहाँ पर आपको 1500 से प्लस घंटे आपको लाइव क्लासेस दी जाएंगी, ठीक है, आपको चौबीसों घंटे यहाँ पर पढ़ाया जाएगा, रिकॉर्डेड क्लास दी जाएंगी। और भाई यहाँ पर क्या होगा, आपको 100 से ज़्यादा पीडीएफ मिल जाएंगी, ठीक है। ये आपका 4999 में है, अगर कोई बच्चा लेना चाहता है, इच्छुक है लेने के, तो seven double five Y seven double five code लगा लीजिएगा और Adda247 की ऐप से इसको डाउनलोड करना है, ठीक है। Adda247 की ऐप, और ऐप मैंने बता दी है कहाँ से डाउनलोड होगी, लिंक से डाउनलोड होगी। लिंक आपको कहाँ मिलेगा, इसका क्लास के नीचे इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा और ये बैच आपको मिल जाएगा, ठीक है। जो किए गए उपकार को मानता हो, बताओ भाई, क्वेश्चन नंबर 18 का जवाब देंगे। जो किए गए उपकार को मानता हो, एक तो होता है जो किए गए उपकार को ना माने, है ना, ऐसे भी तो होते हैं भाई, किसी का हम कर देते हैं काम और वो उपकार उस पर होता है लेकिन वो उसे मानता नहीं है, है ना, बहुत सारे होते हैं भाई ऐसे। एक मानने वाला होता है, है ना, और एक बिना मानने वाला होता है भाई। एक अगर कोई ऐसा इंसान है जिसका आपने छोटा सा भी काम कभी मदद की हो तो वो उसका भी उम्र भर के लिए एहसान मानता है, और कोई ऐसा जिसके लिए चाहे आपने जान अपनी दे दी हो लेकिन उसका कोई उपकार वो नहीं मानता। तो जो मानने वाला होता है उसे कहते हैं कृतज्ञ, और जो नहीं मानता उसे क्या कहते हैं? कृतघ्न, ठीक है, क्या कहा जाता है? कृतघ्न कहा जाता है, ये वाला जो उपकार को ना मानता हो, उपकार न मानने वाला।
न मानने वाला, इस चीज को याद रखिएगा, ये आपको कंफ्यूज करती है। मानने वाला उपकार, न मानने वाला क्या कहा जाता है? कृतघ्न कहा जाता है। चलिएगा, बच्चों को सुलाने के लिए गाया जाने वाला गीत, ये तो आपको आता है, है ना, ये तो आप अच्छे से बता दोगे भाई। बच्चों को सुलाने के लिए गाया जाने वाला गीत आपकी मम्मी ने आपके लिए खूब गाया होगा, है ना। हम जब छोटे थे तो हमारे लिए गाया जाता था क्या, लल्ला लल्ला लोरी, दूध की कटोरी, दूध में पतासा, मुन्ना करे तमाशा, इस तरीके से गाया जाता था। तो उसे क्या कहा जाता था आपका? प्रभाती कहते थे, लोरी कहते थे, विहाग कहते थे, क्या कहते थे? हम्म, चंदनिया छुप जाना रे, पल भर को लुक जाना रे, नींद आंखों में आए, गुड़िया मेरी सो जाए। बताइएगा क्या कहते हैं उसे? लोरी कहते हैं। बहुत बढ़िया भाई, क्या कहा जाता है उसे? लोरी कहा जाता है। जो माँ अपने बच्चे को सुलाने के लिए गाना गाती है उसे क्या कहते हैं? लोरी कहते हैं। ठीक है, हमेशा रहने वाला बताइएगा, हमेशा रहने वाला, विहाग, स्थायी, शाश्वत या अमर। हमेशा रहने वाला क्या कहा जाता है? विहाग, स्थायी, शाश्वत या अमर, क्या बोला जाएगा बताइएगा भाई। विहाग, स्थायी, शाश्वत, अमर, जो हमेशा रहता हो, हमेशा रहने वाला, क्या कहा जाता है? पता है मुझे, पता है मुझे, अभी बताएगा कोई बच्चा स्थायी, कोई शाश्वत, कोई अमर, लेकिन जवाब कोई नहीं देगा। अभी समझ गए होंगे, चालाक लोमड़ी है हमारी क्लास में, है ना। क्या होगा इसका जवाब? यहाँ पर विहाग होगा। हमेशा रहने वाले को क्या कहा जाता है? विहाग कहा जाता है। चलिएगा, जिसे ऊपर कहा गया हो, है ना, जिसे ऊपर कहा गया हो उसे क्या कहते हैं? उपर्युक्त, कथनीय, कथ्य या इनमें से कोई नहीं। बोला जाता है ना आपका, ऊपर दिए गए वाक्य में ऊपर लिखा हो और फिर कहा जाता है, ऊपर एक उसने पंक्तियां, दो पंक्तियां लिख दी हैं और नीचे फिर बोलेगा, क्या बोलेगा एक बार जवाब दो, फिर बोलेगा हम्म जिसे ऊपर कहा गया हो, उपर्युक्त, कथनीय, कथ्य, इनमें से कोई नहीं, क्या होगा? हम्म, उपर्युक्त क्या कहा जाता है? उपर्युक्त कहा जाता है जिसे ऊपर कहा गया हो, है ना। दो पंक्तियां आपको लिख दी और कहेगा उपर्युक्त गद्यांश की व्याख्या कीजिए। ठीक है, इस तरीके से आपको बोला जाता है। चलो भाई, अतिथि सत्कार की भावना क्या कहलाती है? अभ्यागत, आतिथ्य, आहुति या कोई नहीं। अतिथि सत्कार की भावना बताइएगा। अतिथि देवो भव। हम्म, बताइएगा भाई, अतिथि सत्कार की भावना अभ्यागत, आतिथ्य, आहुति या कोई नहीं।
अतिथि कब आओगे? बताओ भाई, बताओ एक बार, सभी बच्चे जवाब देंगे। अतिथि सत्कार की भावना को क्या कहा जाता है? आतिथ्य कहा जाता है, आतिथ्य, ठीक है, आतिथ्य। चलिएगा, तुरंत उत्पन्न होने वाली समझ, ये बताइएगा भाई, ये हम कर चुके हैं। तुरंत उत्पन्न होने वाली समझ जो होती है उसे क्या कहा जाता है? हम्म, ये एक इसमें एक्स्ट्रा आ गया, ये नहीं आएगा, ये नहीं आएगा, ठीक है, इसको हम वाइट कर देते हैं। बताओ भाई एक बार, क्या आपका जवाब होने वाला है? तुरंत उत्पन्न होने वाली समझ को क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है? प्रस्थापन, दुनिवीर, प्रत्युत्पन्नमति या प्रत्यभिज्ञान। क्या कहा जाता है भाई? उसे कहा जाता है प्रत्युत्पन्नमति, है ना, प्रति उत्पन्नमति, इस तरीके से बना है ये, प्रति उपसर्ग लगा है इसमें, ठीक है, प्रत्युत्पन्नमति। ये हम पढ़ चुके हैं, हमारी क्लास में आया था ये, जो 12 तारीख को, 12 मार्च को जो हमने मैराथन ली थी उसमें था ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। जिसकी बाहें अधिक लंबी हों, बताइएगा भाई, जिसकी बाहें अधिक लंबी हों, लंबोदर, शुभेच्छु, अपादमस्त या परलंब बाहु। क्या आपका जवाब होगा यहाँ पर, बताइएगा मुझे। जिसकी बाहें अधिक लंबी हों, ए बी सी डी, क्या आपका जवाब होने वाला है, बताइएगा मुझे एक बार। लंबोदर, शुभेच्छु, अपादमस्त या परलंब बाहु, बताओ भाई, बताओ एक बार, ए बी सी डी क्या होगा? A B C D E F G H I, ठीक है, L U. जिसकी बाहें अधिक लंबी हों, क्या कहा जाता है उसे? अपादमस्त कहा जाता है, अपादमस्त, ठीक है। चलिएगा आगे बढ़ते चलो, साथी हाथ बढ़ाना, मिलकर बोझ उठाना, है ना। एक अकेला थक जाएगा, मिलकर बोझ उठाना, साथी हाथ बढ़ाना। चलिएगा, जो इंद्रियों के ज्ञान से परे हो, क्या कहा जाएगा? निर्निमेष, जितेंद्रिय, अतिन-, अतीन्द्रिय या कोई नहीं। जो इंद्रियों के ज्ञान से परे हो, है ना। निर्निमेष हमने कल पढ़ा था ना, क्या होता है निर्निमेष? एक टक, है ना, एक टक जो देखता हो, बिना पलक झपकाए जो देखे उसे क्या कहते हैं? निर्निमेष कहते हैं। तो बाकी का बताइएगा क्या होने वाला है अभी? जितेंद्रिय होगा या अतीन्द्रिय होगा या इनमें से कोई नहीं होगा? क्या होने वाला है भाई, बताना एक बार। क्या होगा? अतीन्द्रिय होगा, जो इंद्रियों के ज्ञान से परे हो। बहुत अच्छे, चलिएगा। किसी के पास रखी दूसरे की वस्तु, बताओ भाई, किसी के पास रखी दूसरे की वस्तु क्या कहलाती है? वसीयत कहलाती है, धरोहर कहलाती है, रिक्त कहलाती है, विरासत कहलाती है? बताइएगा क्या कहलाती है? क्या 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 क्या? किसी के पास रखी दूसरे की वस्तु, हम्म, जो आपको संपत्ति उत्तराधिकार में मिली हो वो तो होती है रिक्त, है ना। और बताओ क्या हुआ, क्या कहलाती है? धरोहर। बहुत बढ़िया भाई, क्या कहलाता है? बी इसका जवाब होगा, यानी कि क्या कहा जाता है उसे? धरोहर कहा जाता है। बहुत अच्छे, चलिएगा। अन्य से संबंध न रखना, आपके पास भी है क्या किसी की कोई धरोहर? हम्म, संभाल कर रखिएगा। अन्य से संबंध न रखने वाला, अन्य से संबंध न रखने वाला, बताइएगा भाई क्या होने वाला है? एकांतिक, अनन्य, अन्यो, अनन्यो आश्रित, अनन्यो आश्रित, इनमें से कोई नहीं। बताइएगा भाई, ए बी सी डी बताओ भाई। अन्य से संबंध न रखने वाला क्या कहा जाता है? बताओ भाई, बताओ एक बार मुझे, क्या कहा जाएगा? एकांतिक। बहुत बढ़िया, क्या कहा जाता है? एकांतिक कहा जाता है, जिसका किसी दूसरे से कोई संबंध नहीं होता। ठीक है, अपने मत को मानने वाला, अपने मत को मानने वाला क्या कहलाता है भाई? अपने मत को मानने वाला बताइएगा मुझे क्या कहलाता है? अपने मत को मानने वाला, मतानुयायी, मतावलंबी, आत्मभिमत, अभिमत, क्या कहलाता है? <clears throat> बताइएगा भाई क्या कहने वाला है, क्या कहोगे? अपने मत को मानने वाला, मतानुयायी, मतावलंबी, आत्मा भीमत या आ अभि अभिमत। ऐसी टाइपिंग है ये, समझ में नहीं आता मैं है अब है, है। क्या होगा आपका? आत्माभिमत, है ना। क्या होगा? आत्माभिमत। अपने मत को मानने वाला क्या कहलाता है? आत्माभिमत। जिसकी गहराई ना नापी जा सके, ऐसे व्यक्ति को, मतलब ऐसी चीज को आप क्या कहेंगे भाई जिसकी गहराई ना नापी जा सके? बताना एक बार मुझे, क्या कहेंगे आप? बोलते चलो भाई, बोलते चलो, एक बार सभी बच्चे जवाब देंगे, है ना। मैं नाम नहीं ले रही हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि क्लास आपकी रिकॉर्डेड चल रही है, ठीक है, हम जानबूझकर आपका नाम नहीं ले रहे हैं। बताइएगा मुझे, जिसकी गहराई ना नापी जा सके। नगण्य, अथाह, दुर्धस, क्या ये घ है या ध है?
दुर्घ्रस, दुष्कर, बताइएगा। अभी हम आधी क्लास कर चुके हैं भाई, अभी हम किसी का जानबूझकर नाम लेंगे भी नहीं, क्योंकि फिर जो पहले वाले बच्चे थे वो हमसे नाराज हो जाएंगे कि हमारा तो लिया नहीं था और अभी इनका ले रहे हो। ठीक है भाई, सभी को राम राम नमस्ते हम ले चुके हैं। Good evening, very good evening. जिसकी गहराई ना नापी जा सके उसे बताइएगा क्या कहा जाता है। ए बी सी डी क्या कहा जाएगा? अथाह कहा जाएगा। बहुत अच्छे भाई। व्यर्थ खर्च करने वाला, बताना मुझे, व्यर्थ खर्च करने वाला। हम्म, एक था कम खर्च करने वाला, कम खर्च करने वाला क्या था आपका? मितव्ययी, है ना। तो बताइएगा अब ये आ गया आपका व्यर्थ खर्च करने वाला, क्या होगा व्यर्थ खर्च करने वाला, है ना। पैसा वैसा आता नहीं है, खर्च ज्यादा करते हैं, बिना बात के लिए जो सामान ना चाहिए वो भी लेकर के आ जाते हैं, ऐसा व्यक्ति क्या कहा जाता है भाई? व्यर्थ में खर्चा करने वाला है। कृपण होगा, मितव्ययी होगा, धनी होगा या अपव्ययी होगा? बताइएगा मुझे, क्या आप उसे कहेंगे? हम्म, कृपण ना होगा, मितव्ययी ना होगा, धनी ना होगा, क्या होगा? अपव्ययी होगा भाई, अपव्ययी, है ना। व्यर्थ का खर्च करने वाला क्या कहलाएगा? अपव्ययी कहलाएगा। पति के द्वारा छोड़ दी गई स्त्री, बताओ भाई क्या होगा आपका? पति के द्वारा छोड़ दी गई स्त्री को क्या कहते हैं? परिव्यक्ता, प्रोसित पति का, आगत पति का, कोई नहीं। अरे इसको तो बहुत अच्छा आसानी से बता दोगे, है ना। क्या हो जाएगा? परिव्यक्ता हो जाएगा। प्रोसित पति का क्या बताया था? जिसका पति विदेश गया हो, और आगत पति का जिसका पति विदेश से आ गया हो, है ना। चलिएगा, जो दायर मुकदमे का प्रतिवाद करे, बताओ भाई, जो मुकदमा दायर हो चुका है उसका प्रतिवाद करे उसे क्या कहा जाएगा? हम्म, वकील, प्रतिवादी, अभियुक्तवादी। मुकदमे का जो प्रतिवाद करता है उसे क्या कहा जाता है? वकील, प्रतिवादी, अभियुक्त या वादी? बोलो भाई, बोलो एक बार, गला सूख गया है, बता दो क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा? जवाब दो भाई, जवाब दो। जो दायर मुक्त का मुकदमे का प्रतिवाद करे क्या कहलाता है? प्रतिवादी कहलाता, वकील नहीं होगा, ठीक है, वकील नहीं होगा भाई। नीले रंग का कमल, नीले रंग का कमल बताइएगा क्या होगा? नीले रंग का कमल, इंदिवर, नीलाभ, सरोज या कोई नहीं। नीले रंग का जो कमल आपका होता है उसे आप क्या कहते हैं बताइएगा मुझे, क्या कहा जाता है? नीले रंग का कमल, नीले रंग का कमल होगा उसे क्या कहा जाएगा? इंदिवर, नीलाभ, सरोज या कोई नहीं। सभी बच्चे जवाब देंगे भाई एक बार, सभी बच्चे क्या करेंगे? जवाब देंगे, अच्छे से जवाब देते चलो। देख रहे हैं हम, हम देख रहे हैं तुम्हें, ठीक है, हम देख रहे हैं।
ऊपर वाला सब देख रहा है, ठीक है, चलते चलो। नीले रंग का कमल सरोज नहीं होगा, नीलाभ नहीं होगा, क्या होगा? इंदिवर होता है आपका। नीले रंग का जो कमल होता है उसे क्या कहा जाता है? इंदिवर कहा जाता है, याद रखिएगा। आगे से जब कमल लेने जाओ और नीले रंग का लेना हो तो क्या कहोगे? इंदिवर उसे कहोगे, इंदिवर दे दो, है देखना सामने वाले को समझ में आता है या नहीं। बाएं हाथ से काम करने वाला, ऐसे तो बहुत सारे मिल जाएंगे, है ना। कौन कौन है ऐसा लेफ्टी? बाएं हाथ से काम करने वाला क्या कहलाता है? सत्यसाची, सदाव्रत, सक्षम या रेवाती? बताना भाई, कोई पानी पिला दो। बाएं हाथ से काम करने वाला क्या कहलाता है? सत्यसाची, सदाव्रत, सक्षम या रेवाती? ए बी सी डी बताइएगा भाई, क्या कहलाएगा, क्या कहलाएगा भाई, बताना एक बार मुझे। हम्म बताओ भाई क्या कहलाता है, क्या कहलाएगा? सत्यसाची। क्या कहलाता है? सत्यसाची कहलाता है। बाएं हाथ से काम करने वाला सत्यसाची, ठीक है। इंग्लिश में आप उसको लेफ्टी बोलते हो, तो उसके लिए एक शब्द यहाँ पर प्रयोग किया जाता है, उसे कहा जाएगा सत्यसाची, ठीक है। प्रिय वचन बोलने वाली, प्रिय वचन बोलने वाली क्या कहलाएगी? प्रियदर्शी, मधुर, प्रियबंदा, प्रिय वचना। बताओ भाई, प्रिय वचन बोलने वाली को क्या कहोगे आप? जो प्रिय वचन बोलती हो उसे क्या कहेंगे? प्रियदर्शी, मधुर, प्रियवंदा या आपका प्रिय वचना? बोलो बोलो, क्या ये पेड़ है चादर ओढ़े या खड़ा कोई? बोलो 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 नहीं, देखो देखो, है ना। क्या ये पेड़ है चादर ओढ़े या खड़ा कोई? मिलके सोचे आओ, पंख जरा फैलाओ। मिलके सोचो सभी के सभी प्रिय वचन बोलने वाली को क्या कहा जाता है? प्रियवंदा। क्या कहा जाता है? प्रियवंदा कहा जाता है। बहुत अच्छे भाई, आपके भी जरूर आएगी, जल्दी आएगी, है ना। प्रिय वचन बोलने वाली, नौकरी लग जाओ एक बार, नौकरी लग जाओ अच्छे से, ठीक है, फिर आपको भी सुनाई देंगे मीठे मीठे बोल, है ना। पसीने से उत्पन्न होने वाला, पसीने से उत्पन्न होने वाला बताइएगा भाई, पसीने से उत्पन्न होने वाला परदोष, स्वेदज, परसविन या कोई नहीं, कोई नहीं। दो बार कोई नहीं, कोई नहीं, इतना जोर क्यों दे रहे हो? हम्म क्या होने वाला है बताइएगा भाई? पसीने से उत्पन्न होने वाला परदोष होगा, स्वेदज होगा या परस्विन होगा? पसीने से उत्पन्न होने वाला।
पसीने से उत्पन्न होने वाला क्या कहलाएगा? अरे देख रहे हैं, जल्दी चलो। नमस्कार हो गई सभी की। आप चलते चलो, चलते चलो, चलते चलो। अब हम मजबूर हैं, अब हम नाम नहीं ले सकते किसी भी सिंगल बंदे का, है ना। बस आप क्लास को लाइक कर दो और शेयर कर दो भाई, क्लास को लाइक और शेयर करते रहो, ठीक है। आज के लिए हम माफ़ी चाहते हैं, हम किसी बच्चे का नाम नहीं लेंगे। हमने क्लास में पहले ही बोल दिया था कि आज हम काम पर ध्यान देंगे, इसीलिए मैंने पहले उन बच्चों का नाम नहीं लिया, है ना। अब अगर लेंगे नाम तो फिर वो हमसे नाराज़ हो जाएंगे कि हमारा नाम नहीं लिया था, तो हम आज किसी का नाम नहीं लेंगे, ठीक है। क्लास में क्या कर देंगे हम, आज का रिकॉर्ड बना देंगे, आज किसी बच्चे का नाम नहीं लिया जाएगा। नहीं नहीं नहीं। पसीने से उत्पन्न होने वाला क्या कहलाता है? स्वेदज कहलाता है, स्वेदज, है ना। स्वेद जो होता है उसमें जय लगाकर आपका बना है, क्या कहलाता है? स्वेदज कहलाता है, याद रखिएगा भाई। गोद में सोने वाली स्त्री, गोद में सोने वाली स्त्री क्या कहलाती है? गोद में सोने वाली स्त्री बताइएगा मुझे। सिदित कहलाती है, गोदवासी, अंकसाइनी या कोई नहीं? बताइएगा भाई। गोद में सोने वाली स्त्री ऐसी भी है क्या? गोद में सोने वाली स्त्री, हंसेंगे नहीं, सिर्फ जवाब देंगे। गोद में सोने वाली स्त्री को क्या कहा जाएगा? एक शब्द उसके लिए आपको कहना है, बताइएगा क्या आप उसे कहेंगे? सिदित कहेंगे, गोदवासी कहेंगे, अंकशायिनी कहेंगे या कोई नहीं? क्या कहोगे? बोलिए बोलिए, क्या कहोगे? हम बैठ जाते हैं, है ना, आप बातें ही कर लो, हंस लो आप तब तक, हंस लो हंस लो एक बार सभी बच्चे। गोद में सोने वाली स्त्री के लिए एक शब्द बताना है, क्या कहेंगे? बताओ भाई, क्या आप उसे कहेंगे? गोद में सोने वाली स्त्री। हम्म बताओ भाई, बताओ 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 बताओ। अंकशायिनी, अंकशायिनी क्या कहेंगे उसे? नंबर तीन आपका कहने वाले हैं अंकशायिनी। गोद में सोने वाली स्त्री के लिए एक शब्द क्या होगा? अंकशायिनी होगा। चलिए भाई आगे बढ़ो। अन्य मनस्क का अर्थ बताइए। अन्य मनस्क क्या शब्द है भाई? जिसका मन अपनी ओर हो, जिसका मन केंद्रित हो, जिसका मन निर्मल हो, जिसका मन दूसरी ओर हो, क्या होगा?
हम्म। छोटे छोटे सपने हो, सपने वो अपने हो, तो यारो क्या बात है। मन में उजाला हो, दिल को संभाला हो, तो यारो क्या बात है। हम्म, बताइएगा अन्य मनस्क का अर्थ क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 38 का बताइएगा भाई। जिसका मन अपनी ओर हो, जिसका मन केंद्रित हो, जिसका मन निर्मल हो, जिसका मन दूसरी तरफ हो, दूसरी ओर हो, है ना। तो अन्य मनस्क, अन्य मनस्क हमने देख लिया। अन्य मनस्क का क्या अर्थ है? जिसका मन दूसरी ओर हो, ठीक है, जिसका मन दूसरी ओर हो। चलिएगा भाई, चलिएगा अच्छे बच्चे, चलते चलो। निष्फल होने वाला व्यक्ति कहलाता है। निष्फल होने वाला क्या कहलाएगा भाई? जो निष्फल हो जाए उसे क्या कहते हैं? अमोघ कहते हैं, सटीक कहते हो, सफल कहते हैं, अजय अजय क्या बोलते हो भाई? निष्फल होने वाला, अमोघ, सटीक, सफल, अजेय अजेय, क्या कहेंगे? 39 का क्या जवाब होगा आपका भाई, बताना मुझे। 39, क्वेश्चन नंबर 39। हाँ, यही जीना है, यही जीना है, यही जीना है, यही जीने की सूरत है। जिंदगी खूबसूरत है, जिंदगी खूबसूरत है। लाइफ को एंजॉय किया करो अच्छे से, ठीक है। ये दिन फिर नहीं आने वाले। मस्ती करनी है, मस्ती अपनी जगह, इंजॉयमेंट अपनी जगह है, है ना। लेकिन हमें भाई पढ़ते भी रहना है, पढ़-, पढ़ाई को बर्डन नहीं मानना, पढ़ाई को बिल्कुल भी क्या करना है, दिमाग पर बोझ नहीं मानना है, ठीक है। हम शिक्षा ग्रहण करेंगे लेकिन बिना बोझ के, और अपनी लाइफ को भी, जो हम हमारी लाइफ में कुछ एक पार्ट होते हैं हंसी वाले, है ना, खुशी वाले, तो उसको भी सेलिब्रेट किया करो। ये नहीं है कि सिर्फ अपना बस पढ़ाई पढ़ाई पढ़ाई। माना पढ़ाई ज़रूरी है, लेकिन आपके जीवन में और चीज़ें भी हैं जो बहुत ज़रूरी हैं आपके लिए। ये उम्र बार बार नहीं आएगी, ठीक है। हमेशा कहते हैं पढ़ते रहो पढ़ते रहो, लेकिन भाई इतना भी नहीं कि खुद को ही भुला बैठो, ठीक है। निष्फल होने वाला क्या कहलाएगा बताइएगा मुझे। पढ़ना भी ज़रूरी है, नौकरी पा जाओगे, है ना, सफल हो जाओगे, ज़िंदगी आपकी, जीवन आपका संवर जाएगा, ठीक है। लेकिन मैं इतना ही कहूँगी भाई, पढ़ने के साथ साथ आपको मस्तियाँ भी करनी होती हैं, मस्तियाँ भी आपके लिए ज़रूरी होती हैं, है ना, क्योंकि आपकी जो उम्र है अभी ये वापस नहीं आएगी, है ना। दो दिन की जवानी है, फिर नहीं आनी है। चलिएगा, निष्फल होने वाला कहलाएगा, क्या कहलाएगा? अमोघ कहलाता है। निष्फल होने वाला क्या कहलाता है? अमोघ कहलाता है। चलिए भाई ये हो गया था, इसका लगाया नहीं क्या जवाब? गोद में सोने वाली स्त्री अंकशायिनी हो गई थी। चलो भाई, देवताओं का वन क्या कहा जाएगा? देवताओं का वन बताइएगा भाई, देवताओं का वन क्या कहा जाता है? अशोक वाटिका, स्वर्ग, नंदन कानन या देवत्व, क्या कहलाता है बताइएगा मुझे। देवताओं का वन, अशोक वाटिका, स्वर्ग, नंदन कानन या देवत्व। हम्म, क्या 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 बताना मुझे। देवताओं का वन, अशोक वाटिका, स्वर्ग, नंदन कानन या देवता। ए बी सी डी, क्या आप जवाब देना चाहेंगे यहाँ पर? बताइएगा मुझे एक बार। अरे वाह भाई वाह, चालीस क्वेश्चन हमने कर लिए चालीस मिनट में। अरे हम तो बड़े तेज निकले भाई, है ना। चालीस क्वेश्चन किए हमने, हम कभी बीस पच्चीस तीस ही कर पाते थे, आज हमने चालीस क्वेश्चन किए हैं। वेरी गुड भाई, तालियां हो जाएं हमारे लिए, है ना। गला बिल्कुल बाहर आने को हो रहा है, बिल्कुल ही बस यहाँ तक आ गया है। अशोक वाटिका, स्वर्ग, नंदन कानन या देवता, क्या कहेंगे बताओ भाई एक बार जल्दी से। A B C D, Ashok Vatika, Ashok Vatika नहीं होगा, क्या होगा? स्वर्ग भी नहीं होगा। देवताओं का वन क्या कहलाता है? नंदन कानन। ठीक है, क्या कहलाता है? देवताओं का वन जो होता है उसे क्या कहते हैं? नंदन कानन कहते हैं। क्या कहते हैं? नंदन कानन कहते हैं। ठीक है, ये हरियाणा महापैक है आप लोगों के लिए। आप में से कोई बच्चा ऐसा है जो पढ़ना चाहता है हमारे साथ बैच में, ठीक है, वहाँ पर आपको अच्छे से थ्योरी पढ़ाई जाती है भाई, थ्योरी वाइज आपको पढ़ाया जाता है हर एक सब्जेक्ट। ठीक है, हिंदी हो, इंग्लिश हो, मैथ हो, रीजनिंग हो, जीके हो, हरियाणा जीके हो, है ना, आपकी पॉलिटी हो, साइंस हो, हिस्ट्री हो, जो भी है आपकी, हर कुछ थ्योरी के बेस पर पढ़ाया जाता है। ठीक है, आपको ये सभी टीचर्स वहाँ पर पढ़ाते हैं। ये महापैक है। अगर कोई बच्चा हर एक HSSC का हर एक एग्ज़ाम देना चाहता है और उसके लिए पढ़ना चाहता है तो उसे कोर्स ले लेना चाहिए भाई। हज़ार प्लस आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी और रिकॉर्डेड क्लास का एक्सेस मिलेगा चौबीसों घंटे। ठीक है, तो यहाँ पर आपको क्या करना होता है, Adda247 की ऐप डाउनलोड करनी होती है। Adda247 की ऐप डाउनलोड करनी होती है। ऐप आपको लिंक से डाउनलोड करनी है, क्लास के नीचे लिंक मिल जाएगा। ठीक है, लिंक से आपको डाउनलोड करनी होती है। और क्या करना होता है, ऐप पर जाकर जब इसको लोगे ना, इस वाले बैच को, तो ये सत्ताईस सौ पचास दिखा रहा है। ठीक है, तो वहाँ पर जब आप कोड लगाएंगे वाई सेवन डबल फाइव, तो ये आपको और दो सौ रुपये कम में मिल जाएगा। ठीक है, Y seven double five code आपको लगाना है इसके लिए।
ठीक है, क्वेश्चन हम कर चुके हैं भाई, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, हमने मतलब चालीस क्वेश्चन में से हम निकल गए। वाह भाई वाह, मुझे तो यकीन नहीं हो रहा इतनी जल्दी भी हम क्लास कर सकते हैं, है ना। Thanks for watching भाई, इतनी शांति से देखा आप लोगों ने, है ना। लाइक कर दीजिएगा, जिस बच्चे ने लाइक नहीं किया वो क्या करेगा, लाइक करेगा, अपनी प्रेजेंट लगा के जाएगा हर एक बच्चा। कहीं नाराज हो जाओ कि मैडम ने आज नाम नहीं लिए, अब हम क्या करें, हम बंद चुके हैं इस चीज़ से, हम बंद चुके हैं भाई, हमें माफ़ कीजिएगा। क्लास को शेयर कर दीजिएगा और कमेंट आप करना ना भूले। क्लास के नीचे आप कमेंट करेंगे, अच्छे अच्छे कमेंट करेंगे, बहुत अच्छे बच्चे हैं भाई, हमेशा ही अच्छे अच्छे करते हैं ना, गलत तो कभी किया ही नहीं है, बहुत बढ़िया। और अगर कोई बच्चा नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेगा। ये चार काम आपको करने होते हैं, चार काम, ठीक है, चार काम जिंदगी के हर रोज़ करने होते हैं आपको, ठीक है। और एक बार देख लीजिएगा, हमने जो बच्चा शुरू में नहीं आया होगा तो क्वेश्चन आप देख लीजिए एक दो मिनट के लिए। ये हमने पढ़ा है, पीछे पीछे चलने वाला क्या होता है, अनुगामी कहलाता है, पीछे पीछे चलने वाला अनुगामी कहलाता है, ठीक है। जिसे जीता ना जा सके अजेय कहलाएगा, क्या कहलाएगा, अजेय कहलाएगा, जिसे जीता ना जा सके। कान के नीचे लटकने वाला कोमल भाग जो होता है, ठीक है, कान के नीचे लटकने वाला कोमल भाग जो होता है उसे क्या कहा जाता है, कर्णपाली कहा जाता है। जो बहुत बोलता हो, है ना, आज तो हम ही हम बोले भाई, और भी बच्चे हैं बोल रहे थे लेकिन हम सिर्फ देख रहे थे उन्हें, है ना, देख रहे थे सिर्फ, उनकी सुनाई नहीं हो रही थी आज यहाँ पर। जो बच्चा मतलब जो बहुत बोलता हो क्या कहलाता है, वाचाल आपका कहलाता है। जो बहुत सी भाषाओं को जानने वाला हो, बहुत सी भाषाओं को जानने वाला, जिसको बहुत सी भाषाओं का ज्ञान हो, उसे क्या कहा जाता है, बहुभाषाविद कहा जाता है। क्या कहा जाता है, बहुभाषाविद कहा जाता है उसे। जो पृथ्वी से संबंध है पार्थिव कहा जाएगा, ठीक है। ये फिर से आपका बैच आ गया है, ये आपका सिंगल बैच है एक, ठीक है, जो आपको नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिल रहा है। Y seven double five code लगाएंगे तो ये आपको मिल जाएगा आठ सौ अस्सी रुपये में। कितने में मिल जाएगा, आठ सौ अस्सी रुपये में मिल जाएगा। और भाई हम चाहते हैं कि आप जुड़े, ठीक है। क्यों चाहते हैं, क्योंकि जब आप यहाँ पर अपने बेसिक क्लियर कर लोगे, जिस बच्चे के बेसिक क्लियर नहीं है, ठीक है, अच्छे से वो पढ़ना चाहता है, अपना सिलेबस सिर्फ उसको पढ़ना है, वाईटी पर हम पढ़ाते हैं लेकिन भाई हो जाता है कि आपको कोशिश तो यही की जाता है कि सिलेबस वाला ही पढ़ाया जाए, लेकिन हो सकता है उसमें आपको अगर आप पचास मिनट आपने अपनी दे रही हैं तो हो सकता है तीस मिनट पढ़ाया जाए, बाकी बीस मिनट आपकी ऐसे बातों में निकल जाए, हो सकता है भाई, ठीक है, कुछ भी हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर आपका कोई पाबंदी नहीं होती किसी तरीके की, है ना, कोई बंधा हुआ नहीं होता, कोई नियम नहीं होता। तो भाई अगर कोई बच्चा सीरियसली पढ़ना चाहता है, पेपर अपना क्रैक करना चाहता है, तो वो यहाँ पर जुड़ सकता है। यहाँ पर कोई बकवास बात आपसे नहीं की जाती, सिर्फ काम वाली बातें आपकी सुनी जाती हैं और उन्हीं का जवाब आपका दिया जाता है, ठीक है। ये आपको एक बैच, अगर कोई भी आप एक बैच लेना चाहते हैं, या तो सीईटी ग्रुप सी मेंस के लिए पटवारी ग्राम सचिव क्लर्क का है जो, या फिर आपका द्रोणाचार्य Haryana CET group D के लिए है और ये आपका कॉमन हायर सेकेंडरी एग्जाम के लिए है रफ्तार बैच। तो कोई भी एक बैच अगर आपको लेना है आठ सौ अस्सी रुपये में मिल जाएगा और ये वाला कोड आप लगा लीजिएगा वाई सेवन डबल फाइव, ठीक है, Y seven double five code लगाना है और एक बैच आपको मिल जाएगा आठ सौ अस्सी रुपये में, ठीक है। कोई भी बच्चा अगर पढ़ना चाहता है, जुड़ना चाहता है हमारे साथ, तो जुड़ सकता है भाई। और एक बात मैं बता दूं, ऐप आप ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा, ऐप ज़रूर डाउनलोड करनी है। कौन सी ऐप? Adda two four seven, Adda two four seven की ऐप डाउनलोड करनी है। ऐप लिंक से डाउनलोड हो जाएगी, लिंक आपको क्लास के नीचे मिल जाएगा और लिंक मिल जाएगा, ऐप डाउनलोड हो जाएगी। तो यहाँ पर ये आपके लिए बिल्कुल फ्री है भाई, जो बच्चा एक्स्ट्रा मटेरियल लेना चाहता है, ठीक है। पीडीएफ वगैरह भी मिल जाती हैं वहाँ पर आपको और टेस्ट सीरीज़ भी मिल जाएंगी, ठीक है, फ्री में आपको दिया जाता है। तो इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। बहुत सारी ऐप होंगी आपके फ़ोन में जो फ़ोन की स्पेस को भरे रखी होंगी, लेकिन एक ये वाले ऐप और आप डाउनलोड कर लीजिएगा, फ़ायदा हो जाएगा। ऐप का लिंक आपको मिल जाएगा क्लास के नीचे, ठीक है भाई। आज के लिए इतना ही भाई, बहुत हुआ, काफ़ी हो गया है ना, बहुत ज़्यादा हो गया है। ये एक दबंग मैच भी है भाई आपका Haryana Police Constable के लिए, ये भी वैसे ही सेम नौ सौ निन्यानवे में मिल रहा है। वाई सेवन डबल फाइव आप कोड लगा लीजिएगा, ये भी आपको आठ सौ अस्सी में मिल जाएगा। और ऐप से डाउनलोड, ऐप से करना है आपको, ठीक है, ऐप, ऐप से आपको खरीदना है ये बैच, तो आपको फ़ायदा हो जाएगा भाई। आज के लिए इतना ही, अभी हम चलते हैं, अपना ध्यान रखिएगा, ठीक है। शुभ रात्रि, खाना वाना खा के सो जाओ भाई सभी को शुभ रात्रि, गुड नाइट भाई, have a nice day. बहुत अच्छा आपका दिन जाए, रात जाए, है ना, पूरा जीवन आपका अच्छा अच्छा जाए और हमेशा हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। चलिएगा भाई, मिलते हैं आपको कल, मिलेंगे हम, ठीक है, कल मिलने वाले हैं, तो आ जाइएगा सभी बच्चे। चलिएगा भाई, अभी के लिए इतना ही, अपना ध्यान रखिएगा।